दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि check jama karne ka form kaise bhare। जी हां दोस्तों, जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए कि आपको कहीं से एक चेक मिलता है, जैसे ये देख सकते हैं मुझे पचास हज़ार रुपये का चेक मेरे कंपनी से मिला है, एज ए सैलरी भी मान सकते हैं, या फिर जैसे मान लीजिए आपको किसी ने चेक दिया दस हज़ार बीस हज़ार कितने का भी चेक हो सकता है, तो उसे आप बैंक में जमा करेंगे अपने अकाउंट में क्रेडिट करने के लिए, तो उसके साथ में ये वाला फॉर्म भरना पड़ता है जिसे हम कहते हैं जमा पर्ची या फिर cheque deposit form. इसे कैश डिपॉजिट फॉर्म के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसी फॉर्म के साथ हम कैश डिपॉजिट करते हैं, बट ये cheque deposit के भी काम आता है। तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में पूरा डिटेल बताऊंगा क्योंकि देख सकते हैं मैंने पहले से ही फिल कर रखा है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं, बात करें जब भी आप फॉर्म को भरे ऊपर से शुरू करें कि ऊपर से फिल करना, तो ऊपर में सबसे पहले क्या है, दिनांक यानी डेट। डेट आपको जिस दिन आप जमा कर रहे हैं चेक को उस दिन का डेट डालिए। उसके बाद यहाँ पे पूरा नाम, फुल नेम, जैसे मान लीजिए आपके नाम से चेक मिला है तो आप अपने अकाउंट में जमा कर रहे हैं तो आपको अपना नाम लिखना है। उसके बाद यहाँ पे अकाउंट नंबर का ऑप्शन है, आपको यहाँ पे अपने अकाउंट का नंबर डालना है जिस भी अकाउंट में आपको पैसे क्रेडिट करना है। उसके बाद यहाँ पे चेक नंबर देख सकते हैं, तो ये देख सकते हैं यहाँ पे आपको चेक नंबर डालना है। चेक नंबर कहाँ से मिलेगा, चेक नंबर चेक में हमेशा यहाँ पे रहता है, देख सकते हैं ये जो स्टार्टिंग का जो अक्षर है यही वाला हमारा चेक नंबर है, तो हमें चेक नंबर यहाँ पे डालना है। उसके बाद यहाँ पे हमें अमाउंट डालना है। उसके बाद यहाँ पे इनवर्ड में जितना भी अमाउंट है, जैसे फिफ्टी थाउजेंड, तो फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पे डालना है। उसके बाद यहाँ पे हम आ जाएंगे दूसरे पार्ट में। दूसरे पार्ट में सबसे पहले यहाँ पे नाम डालना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं डेट। उसके बाद my account is with branch, यानी आपका अकाउंट जिस भी शाखा में है उसका यहाँ पे नाम डाल दीजिए। उसके बाद नीचे आएंगे तो नीचे ये ब्लैंक छोड़ देना है। यहाँ पे देख सकते हैं शाखा में जो भी शाखा है नेहरू प्लेस। उसके बाद यहाँ पे चेक नंबर, जो भी आपका चेक नंबर है उसको यहाँ पे डालना है। उसके बाद फिर से यहाँ पे देख सकते हैं चेक नंबर लिखा हुआ है, यानी आपको चेक नंबर ये वाला यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं रुपए इनवर्ड, तो यहाँ पे हम फिफ्टी थाउजेंड डाल देंगे जो भी आपका यहाँ पे चेक में लिखा होगा। उसके बाद हमें यहाँ पे मोबाइल नंबर, आप चाहे तो यहाँ पे आधार नंबर भी डाल सकते हैं, बट ये कंपलसरी नहीं है, बस मोबाइल नंबर डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे फिर से आपको अकाउंट नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं पैन कार्ड का नंबर डालना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर डाला है, ऐसा इसलिए क्योंकि मैं यहाँ पे पचास हज़ार रुपये निकालता हूँ। अगर आपको पचास हज़ार से कम निकालना है तब यहाँ नहीं भी डालेंगे तो भी आपको चल जाएगा, नो प्रॉब्लम, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं साफ साफ लिखा हुआ है पचास हज़ार से ऊपर के राशि के लिए ये पैन कार्ड का नंबर डालना कंपलसरी है। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो फॉर्म सिक्सटी को भर सकते हैं। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। अभी के लिए इतना ही, thank you for watching.